श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। माँ लक्ष्मी की sadhna कलयुग में जो पुराना तंत्र है, जो गौरी पार्वती संवाद है, उसके जो मंत्र है उनसे नहीं किया जा सकता है। क्यों नहीं किया जा सकता है? एक तो दिन कम, हमारा आयु कम, और महादेव ने सारे मंत्रों को किल्लित किया था और माता पार्वती को बताया था कि कलयुग में लोग जो होंगे वो अविश्वासी होंगे, और अविश्वासी होने के कारण वो मंत्रों पर भरोसा नहीं करेंगे, जिसके कारण जो मंत्र है वो दुष्परिणाम देंगे, इसलिए उन मंत्रों को वो किल्लित कर चुके हैं। लेकिन एक राह निकाली, वो था शाबर मंत्र। और शाबर मंत्र के जो सबसे बड़े गुरु हुए वो हुए गोरक्षनाथ जी और कानिफनाथ जी। जो गोरक्षनाथ जी के मंत्र हैं और जो ऐसे मंत्र है जिसमें गोरखनाथ जी की दुहाई दी जाती है, मतलब कि जो गोरखनाथ के शिष्यों ने जो मंत्र बनाया वो हमेशा काम करता है। वो इसलिए काम करता है क्योंकि कथा ऐसी है कि मच्छिंद्रनाथ जी जब कामाख्या में फंसे थे तो जो रानी थी, रानी को हनुमान जी का वर प्राप्त था कि ये योगी जो है उनके साथ रहेंगे। तो जब मच्छिंद्रनाथ को निकालने गोरखनाथ जी गए थे, जाग मच्छिंद्र गोरख आया, तो हनुमान जी श्री राम के साथ ब्राह्मण का रूप लेकर के गोरक्षनाथ जी को रोकने गए थे। और उसके बाद जो बाद विचार हुआ, उससे राम जी ने प्रसन्न होकर के गोरक्षनाथ जी को एक वर दिया था कि जाइए, आपको हमने वर दिया कि आपका मंत्र और आपकी दुहाई का लगा हुआ जो मंत्र है वो हमेशा कार्य करेगा। अब आते हैं कि इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए क्या चाहिए। तो जो नाथ संप्रदाय का मंत्र होता है वो उनके ही भाव और विचार के हिसाब से होता है, ठीक है। यंत्र मंत्र मिला करके तंत्र चलता है, बहुत अभिचारिक वस्तुओं का प्रयोग नहीं होता। देखो, नाथ योगी तो वो होते थे जो ऐसे जगह पर मल त्याग भी नहीं करते थे जहाँ पे आम लोग करते हैं, मतलब इतना सीक्रेसी था उनके जीवन में। और मुख्य जो होता है वो होता है धुना रमाना। जो तो पहला नंबर का जो वस्तु आपको इस sadhna को पूर्ण करने के लिए चाहिए वो चाहिए एक हवन कुंड, ठीक है। हवन कुंड के बाद आपको चाहिए कमल गट्टे का बीज, जो कमल गट्टा बोलते हैं, कमल का बीज।
उसमें आपको आधे आधी की संख्या में आपको मिश्री मिलाना है, ठीक है। उस मिश्री के आधे की संख्या में आपको मिलाना है इलायची, और उसके आधे संख्या में आपको मिलाना है सफ़ेद चावल, जो अरवा चावल होता है। इस मिश्रण से हम हवन करेंगे, ठीक है। सामने हम एक पोटली बनाएंगे, एक लाल स्क्वायर पोटली लेंगे, सवा फीट का, मतलब सावा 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 सवा फीट चारों तरफ से रहे ऐसी पोटली होगी। उस पोटली में हम रखेंगे, आयुर्वेदिक दुकान में मिलती है काली हल्दी, वो काली हल्दी नहीं जो कि चमत्कारी लोग बेचते हैं, वो नहीं चाहिए हमें, हमें आयुर्वेद वाला काली हल्दी चाहिए। एक वो काली हल्दी ले लेंगे, एक छोटा दक्षिणवर्ती शंख ले लेंगे, एक और सीप के समान आता है जिसको कौड़ी बोलते हैं, उस कौड़ी को हम रख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा एक चांदी का सिक्का रखेंगे। चार वस्तुएं हो गई, और थोड़ा यानी पांच या एक की संख्या में लक्ष्मी लौंग रखेंगे। तो ये हमारी जो है पोटली बन जाएगी। इस पोटली पोटली का जो है पहले चार कोनों को एक साथ बांधना है, मतलब दो कोने को एक साथ, दो कोने को एक साथ, फिर जो चार कोना चारों तरफ निकलेगा उन चारों को एक साथ बांधना है, ठीक है। तो टोटल जो है आठ कोने उसमें बंध जाएंगे अष्टलक्ष्मी के, ठीक। उसके बाद एक मौली धागा लेना है और उसके ऊपर आठ बार जो है घुमा करके फिर उसको बांध देना है, ताकि ये जो पोटली है ये कभी खुले ना, ठीक है। सामने एक आसन रखें, आसन पर ये पोटली को आप रख दें, ठीक है। और उस आसन से सवा फीट की दूरी पर आप अपना धुना, मतलब जो जो आपको हवन करना है वो तैयार करेंगे। आम की लकड़ी हो सकती है, इसमें सर्वोत्तम होता है। देखिए जो शास्त्रविद है, जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कि मूंगे की माला या हाथी के दांत की माला से आपको इसका जाप करना है। वो अब संभव नहीं है, क्योंकि मूंगा जो है वो ओरिजिनल आपको मिलेगा नहीं, हाथी दांत जो है वो इलीगल है। तो हम या तो कमल गट्टे की माला का प्रयोग करेंगे या इतना ही प्रभावशाली अगर आपको अच्छा क्रिस्टल का माला, जिसको स्पेटिक की माला बोलते हैं, स्पेटिक की माला मिल जाए तो उसका प्रयोग करेंगे, ठीक है। जो हवन कुंड हमारा सजेगा वो त्रिकोण में सजेगा, ठीक है। और जो भगवती जो है आपकी वो पश्चिम की ओर रहेगी, मतलब भगवती का पीठ जो है वो पश्चिम की तरफ रहेगा। वो जो पोटली है वो भगवती है, तो उसको पश्चिम की तरफ रखेंगे। हम भी पश्चिम की तरफ देख करके इस पूरे हवन को करेंगे। और जो धुना है उसका जो त्रिकोण है वो भी पश्चिम की तरफ रहेगा, ठीक।
जो पोटली बनाया है उसका हम पहले पंच पूजा करेंगे। मतलब क्या, उसके ऊपर जो है लाल फूल देंगे, उसके आसपास लाल प्रसाद रखेंगे, उसके आसपास घी का दीपक जलाएंगे, धूप जलाएंगे जो धुना दिखाते हैं, ठीक है, और हल्का सा रक्त चंदन छींट देंगे, तो पंच पूजा जो है संपन्न हो जाएगा। पंच पूजा संपन्न होने के बाद धुना को चेतन करेंगे और उसके बाद इस मंत्र का जाप करेंगे। कितना जाप करेंगे? मात्र 108 बार एक दिन, ठीक है। और उसके बाद रोज जब भी आप जिस भी कार्य को करते हैं, मान लीजिए आपका दुकान है या आप ऑफिस में बैठते हैं, ठीक है, या फिर आप लेखक हैं, जो भी आप कार्य करते हैं उस कार्य को करते समय, उस कुर्सी पे बैठते समय जितना देर आपको लगे उस कुर्सी पे बैठने में या आपको दुकान खोलने में, ऑफिस खोलने में, इस मंत्र का जाप करेंगे। मंत्र क्या सुनिए। श्री शुक्ले महाशुक्ले कमल दल निवासे श्री महालक्ष्मी नमो नमः। लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, भलाई ना करो तो सात समुंदरों की दुहाई, रिद्धि रखोगे तो नौनाथ चौरासी सिद्धो, गुरु गोरख की दुहाई। फिर से एक बार मंत्र सुनिए। श्री शुक्ले महाशुक्ले, श्री शुक्ले महाशुक्ले कमल दल निवासे श्री महालक्ष्मी नमो नमः। लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, भलाई ना करो तो सात समुंदरों की दुहाई, रिद्धि रखोगे तो नौ नाथ चौरासी सिद्धो, गुरु गोरखनाथ की दुहाई। एक आसान मंत्र है, इसको कोई भी याद कर सकता है। इसको याद करके ही आप जो है sadhna करने, जाप करने बैठिएगा, ठीक है। और जाप इसमें करना नहीं, इसमें सीधे आपको हवन करना है। सीधे हवन करने से क्या होता है कि 10 गुना लाभ मिलता है किसी भी मंत्र का। लेकिन उससे पहले क्या है कि ये मंत्र आपको कंठस्थ होना चाहिए, इसका उच्चारण सहित आप इसको सही से याद कर लेंगे। इसको कर लेने के बाद, इस मंत्र को कर लेने के बाद आपको पहले दिन से, जिस दिन भी आप करेंगे, देखिए ऐसे तो लक्ष्मी का जो जाप है पश्चिम की ओर देख करके शुक्रवार को करना चाहिए, तो किसी भी शुक्रवार को आप करते हैं, शनिवार, इतवार, अगर सोमवार से आप इसको अपने जो व्यापारिक जीवन है, जो आपका जो ऑफिशियल जीवन है, उसमें जब आप प्रयोग करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपको अनंत लाभ, जो पिछले दिन उस कुर्सी पे बैठ करके आपको धन आर्जन हुआ था, उससे कहीं ज़्यादा धन आर्जन आपको आज हो रहा है और ये कंटिन्यू रहेगा। तो जिनको भी व्यापार में वृद्धि चाहिए, जिनको भी अपने व्यय और जो कमाई है उसमें एक बैलेंस चाहिए, वो इस sadhna को करे, अत्यंत लाभ होगा।
और विश्वास करके इस sadhna को करें। आज के लिए इतना ही। माँ लक्ष्मी और रांची वाले Bhairava बाबा आप पे सदा सहायक रहे, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।